Vivo Google Assistant setting. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube चैनल पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है Google Assistant के सेटिंग कर सकते हैं वीवो फ़ोन के अंदर पे क्या-क्या सेटिंग आपको मिल जाते हैं Google Assistant का, ठीक है। तो यदि दोस्तों आपको भी जानना है Google Assistant का क्या-क्या सेटिंग आपको मिल जाते हैं वीवो फ़ोन के अंदर पे, तो वीडियो को यहाँ पर अंत तक जरूर देख लीजिएगा। कौन सा कौन सा सेटिंग्स है वो सब दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको शो करके बताऊंगा, ठीक है। तो वीडियो शुरू करने से पहले जाके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही साथ यदि आप ऑनलाइन से पैसा कमाना चाहते हैं उसके लिए दोस्तों हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक दे रखा है, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो दोस्तों यहाँ पर आप यदि होम बटन पर क्लिक करते हैं, ठीक है, नीचे में होम बटन, तो यहाँ तक दोस्तों ब्रश जो है वो नहीं पहुँच पा रहा है, तो होम बटन पर टैप एंड होल्ड कर देते हैं असिस्टेंट, तो इसको बैक करते हैं। तो काफ़ी सारा रिकॉर्डिंग हो रहा है यहाँ पर। तो दोस्तों यहाँ पर जैसे कि आपने देखा, ठीक है, होम बटन पर क्लिक करके रखने से आपका जो Google Assistant है वो इनेबल हो जाते हैं। अभी दोस्तों इसके रिगार्डिंग पर और भी सेटिंग है, आपको जाना है आपके फ़ोन के डिवाइस के सेटिंग के अंदर पे, स्क्रॉल डाउन कर लीजिए। स्क्रॉल डाउन करने के बाद दोस्तों आपको मिलेगा शॉर्टकट एंड एसेसिबिलिटी, एसेसिबिलिटी पर जाइए। उसके बाद ठीक है, एसेसिबिलिटी सेटिंग पर जाने के बाद एसेसिबल पर जाएं। उसके बाद दोस्तों आपको मिल जाएगा Google Assistant कस्टम फंक्शन, उसमें क्लिक कीजिए और यहाँ पे दोस्तों Google Assistant कस्टम फंक्शन आप अलाउ कर सकते हैं, ठीक है। अलाउ करने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं अलर्ट आपको बता रहे हैं Google Assistant custom function is requesting full control of the device, the device, uh, the service can read the screen and act on behalf of user accessibility needs, ठीक है। तो मेन सेटिंग दोस्तों यहाँ पर आ पहुँचा है अभी। तो होता क्या है दोस्तों वीवो के फ़ोन पे, आप यदि Google Assistant कस्टम फंक्शन को इनेबल करते हैं तो आपको दोस्तों फ़ोन जो है वो यूज़ करना ही नहीं होगा अपने हाथों से, ठीक है। आप फ़ोन पे दोस्तों जो भी कहोगे वो रिकॉर्डिंग करेगा। रिकॉर्डिंग करने के बाद आप कौन सा सेटिंग पर जाना है वो सब दोस्तों खुद ब खुद ऑटोमेटिक होते जाएगा। मैं इसको डिनाई कर देता हूँ एक बार, ठीक है, मुझे अभी यूज़ नहीं करना है, वरना दोस्तों यहाँ पर, अ, जब रिकॉर्डिंग करेगा तो काफ़ी दिक्कत हो जाएगा, ठीक है। तो ये उन लोगों के लिए जो, अ, यहाँ पर सिर्फ वॉइस से अपना फ़ोन को पूरा कंट्रोल करना चाहते हैं, ठीक है। गूगल, Google Assistant, अ, आपका जो फ़ोन है उसको पूरा कंट्रोल कर लेगा यदि आप इस सेटिंग को इनेबल करते हैं, ठीक है। तो यहाँ से दोस्तों आप इसको इनेबल डिसेबल कर सकते हैं। और ये है दोस्तों आपका Google Assistant का मेन सेटिंग आपको मिल जाते हैं वीवो फ़ोन के अंदर पे, किसी भी वीवो के फ़ोन पे आपको मिल जाएगा। तो वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आज के इस वीडियो पर बस इतना ही। Thanks for watching.